ओके, तो फाइनली हमारे पास यहाँ पे आ चुका है zebronics का साउंड बॉम्ब X1। ये मुझे यहाँ पे अमेज़न पे पड़ गया है वन थाउजेंड फोर हंड्रेड रुपीज़ का, चौदह सौ रुपये का पड़ गया। चलिए जल्दी से इसको ओपन कर लेते हैं। और यहाँ पे बहुत ही एक यूनिक tws है, या फिर मैं कहूँ एक यूनिक स्पीकर है। तो ये और एक पैकेज अमेज़न का यहाँ से पहले से ही फटा हुआ है। तो ये है box Zebronics sound bomb X1 का। यहाँ पे मैंने वाइट कलर में बाई किया है। चलिए जल्दी से इसको यहाँ पे निकाल लेते हैं। बॉक्स ओपन होते ही सबसे पहले आपको यहाँ पे देखने को मिलता है tws का केस। इसको हम आगे देखेंगे, उसके पहले देखते हैं बॉक्स में और क्या-क्या देखने को मिलता है। साथ में आपको एक extra USB type C cable दिया गया है चार्जिंग के लिए, जिसको आप इसको यूज कर सकते हैं। और साथ में यहाँ पे आपको एक पैम्फलेट दिया गया है, जिसको आप यहाँ पे पीछे क्यूआर कोड को स्कैन करके इसका मैनुअल देख सकते हैं। तो ये है zebronics का साउंड बॉम्ब X1। ऊपर की तरफ zebronics लिखा गया है। यहाँ पे बहुत ही बड़ा है ये, एक स्पीकर के साइज जितना है। zebronics का ब्रांडिंग यहाँ पे ये दिया गया है स्लाइडर के लिए। नीचे की तरफ आपको एक स्पीकर ग्रिल दिया गया है, इसके बारे में हम आगे बात करेंगे। वॉल्यूम बटन दिए गए हैं, पावर ऑन एंड ऑफ यहाँ पे स्विच दिया गया है, एक छोटा सा एलईडी इंडिकेटर, पीछे की तरफ zeb sound bomb X1 लिखा गया है। ऊपर की तरफ एक एलईडी लाइट दिया गया है, या फिर मैं कहूँ टॉर्च दिया गया है। साइड में यहाँ पे आपको एक टाइप सी का पोर्ट चार्जिंग के लिए, चार एलईडी इंडिकेटर्स और यहाँ पे जो फ्लैश लाइट है उसको ऑन करने का यहाँ पे बटन दिया गया है। और नीचे यहाँ पे आपको एक लैनियार्ड पहले से दिया गया है लगा के, जो कि काफी अच्छी बात मुझे लगी है। अगर आप ट्रैवलिंग वगैरह ज्यादा करते हैं तो आप इसको बैग में टांग करके लेकर जा सकते हैं। तो ये यहाँ पे ऑन नहीं हो रहा है, इसका मतलब इस पे चार्ज नहीं है, तो थोड़ी देर यहाँ पे इसको चार्जिंग पे लगा देते हैं। तो ये चीज मुझे थोड़ी सी खराब लगी है, zebronics को यहाँ पे चार्ज करके देना चाहिए था। ओके, तो हमारा zebronics zeb bomb X1 जो है चार्ज हो चुका है। यहाँ पे आपको मैं दिखा देता हूँ, सामने की तरफ ऊपर की तरफ आपको जो है एक टॉर्च दिया गया है, कुछ इस प्रकार का आपको जो है यहाँ पे टॉर्च मिलता है। काफी हाई पावर या फिर मैं कहूँ अच्छे खासे पावर का यहाँ पे टॉर्च मिलता है। ऊपर की तरफ यहाँ पे आपको टॉर्च के साथ साथ लेफ्ट साइड में यहाँ पे आपको पावर ऑन एंड ऑफ और यहाँ पे वॉल्यूम रॉकर्स देखने को मिल जाएंगे। कनेक्टिविटी की बात करूँ तो यहाँ पे आपको ब्लूटूथ वर्जन स्पीकर में और ईयरबड्स में दोनों में ही ब्लूटूथ 5.0 देखने को मिल जाता है। चलिए जल्दी से इसको ऑन कर लेते हैं।
Zebronics, for life.
तो यहाँ पे ऑन हो चुका है, जैसे कि आपको मैंने सुना दिया। यहाँ पे एक छोटा सा एलईडी इंडिकेटर भी दिया गया है। इसको जल्दी से पेयर कर लेते हैं Phone के साथ। Phone में पेयरिंग करने के लिए सिंपली यहाँ पे zeb sound bomb X1 को जो है आपको यहाँ पे पेयर कर लेना है Phone के अंदर। यहाँ पे पेयर पे क्लिक कर देंगे और ये हो गया पेयर। पेयरिंग प्रोसेस यहाँ पे
Zeb Sound Bomb X1 speaker is now connected.
तो यहाँ पे कनेक्ट हो चुका है, लेकिन अब जो है यहाँ पे सिर्फ स्पीकर कनेक्ट हुआ है। देखेंगे यहाँ पे स्पीकर के साथ साथ tws कनेक्ट हुआ है या नहीं। सबसे पहले बता दूं यहाँ पे जो है 60% तक हमने चार्ज कर लिया है इसको। सेटिंग्स के अंदर जाने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कोई भी एच डी ऑडियो का ऑप्शन नहीं मिलता है, तो यहाँ पे एच डी ऑडियो या फिर ए ए सी कोडेक मिलना चाहिए था। अब जल्दी से इसके स्पीकर को टेस्ट कर लेते हैं। इसके स्पीकर में गाने सुनाने से पहले आपको मैं बता दूं कि यहाँ पे आपको 36 एम एम के ड्राइवर्स दिए गए हैं इस वाले स्पीकर के अंदर।
ओके, तो इसका जो स्पीकर है उसकी क्वालिटी मुझे उतनी कुछ खास पसंद नहीं आई है। यहाँ पे जो है बहुत ही फटा फटा सा आवाज़ आ रहा था। मैंने जो है पॉडकास्ट भी सुन करके देखा यूट्यूब के ऊपर, स्पॉटिफाई के ऊपर भी गाने वगैरह सुन करके देखे। यहाँ पे आपको मैं सुना नहीं सकता, लेकिन हाँ मैंने सुन करके टेस्ट करके देख लिया है। यहाँ पे जो इसका स्पीकर है ना, बहुत ही फटा हुआ साउंड आता है। यहाँ पे दिया गया है ये स्पीकर, इसके अंदर वही बड़ी बात है, साउंड क्वालिटी इसकी उतनी अच्छी नहीं है स्पीकर की। बात करूँ इसके ईयरबड की, तो यहाँ पे देखने वाली बात ये होगी कि क्या यहाँ पे इसके ये ईयरबड्स कनेक्ट हो जाते हैं ऑटोमेटिकली या फिर नहीं। यहाँ पे जो है स्पीकर अभी फ़िलहाल कनेक्टेड है मेरे फ़ोन के साथ, तो जल्दी से यहाँ पे ईयरबड्स को निकालता हूँ मैं बाहर। तो यहाँ पे जो है स्पीकर तो कनेक्टेड है ही फ़ोन के साथ, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि शायद अलग से यहाँ पे ईयरबड्स को कनेक्ट करने की ज़रूरत है। तो हाँ, मैं यहाँ पे सही था, अलग से यहाँ पे ईयरबड्स को कनेक्ट करने की ज़रूरत है। zeb sound bomb x1 यहाँ पे लिख करके आ चुका है, तो यहाँ पे पेयर कर लेंगे। तो ये चीज़ भी थोड़ी सी मुझे ख़राब लगी है यार। आ, यहाँ पे अगर स्पीकर और ईयरबड्स एक साथ में दिया गया है तो ऐसा होना चाहिए कि यहाँ पे एक ही बार पेयर करने पे स्पीकर या फिर ईयरबड्स दोनों ही, दोनों के साथ ही यहाँ पे पेयर हो जाना चाहिए। तो यहाँ पे जो ईयरबड्स की क्वालिटी है वो मुझे बहुत ही अच्छी लगी है। ईयरबड्स की साउंड क्वालिटी बहुत ही बवाल है, क्लैरिटी काफ़ी अच्छा है, बेस भी अच्छा दिया गया है, लेकिन थोड़ा सा यहाँ पे फटा हुआ साउंड मुझे इसमें भी सुनाई दिया। जैसे ही मैं यहाँ पे फुल वॉल्यूम कर रहा था तो यहाँ पे जो है हल्का सा आवाज़ जो है वो फट रही थी। ये चीज़ मुझे यहाँ पे भी नोटिस हुई है। लेकिन यहाँ पे जो साउंड क्वालिटी है वो अच्छी आ रही थी, क्लैरिटी काफ़ी अच्छी आ रही थी, बेस भी बहुत ही बवाल आ रहा था। लेकिन बात करूँ यहाँ पे ये ईयरबड्स की, तो ये देख सकते हैं ये यहाँ पे हाफ इन ईयर डिज़ाइन के साथ आपको देखने को मिलते हैं, और इसी कारण से यार यहाँ पे काफ़ी सारी लोगों को जो है यहाँ पे ये कानों में फिट नहीं होगा। मेरे यहाँ पे कानों में ये फिट नहीं हो रहा था। काफ़ी अजीब सा डिज़ाइन है यार, यहाँ पे हाफ इन ईयर है लेकिन मेरे कानों में हाफ इन ईयर फिट होता है, लेकिन ये वाला इन ईयर जो डिज़ाइन है ना वो मुझे बिल्कुल भी फिट नहीं हो रहा है कानों के अंदर। तो ये आपको चीज़ देखने की ज़रूरत है कि आपके कानों में फिट होगा या नहीं। और एक काफ़ी तगड़ा फीचर आपको देखने को मिलता है, जैसे कि अगर आप ईयरबड्स में गाना सुन रहे हैं, आपका जैसे कि गाना अगर चल रहा है ईयरबड्स के अंदर, ये जैसे कि देख सकते हैं अभी ईयरबड्स के अंदर गाना प्ले हो रहा है। अगर मैंने ईयरबड्स को यहाँ पे रख दिया केस के अंदर, तो अब जो है यहाँ पे केस के अंदर से जो है आवाज़ आना शुरू हो जाएगा, मतलब केस में जो स्पीकर दिया है उसमें से आवाज़ आना शुरू हो जाएगा। तो ये जो ट्रांसफ़र हो रहा है ना आवाज़, ये काफ़ी अच्छा लगा मुझे। लेकिन ये होने के लिए आपका जो स्पीकर है और जो tws है दोनों ही आपके फ़ोन के साथ ब्लूटूथ में कनेक्ट होना चाहिए। ओवरऑल साउंड क्वालिटी के मामले में स्पीकर उतना अच्छा नहीं है, लेकिन tws की साउंड क्वालिटी बवाल है। इसके कुछ एक्स्ट्रा फीचर्स की बात करूँ तो ये जो प्रोडक्ट है पूरे एक्स्ट्रा फीचर्स के साथ ही भरा हुआ है, क्योंकि यहाँ पे आपको सबसे पहले जो थ्री इन वन देखने को मिलता है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया चीज़ है यार। यहाँ पे स्पीकर, साथ में टॉर्च और साथ में यहाँ पे ईयरबड्स भी मिलता है, जो कि काफ़ी बढ़िया चीज़ मुझे लगी है। लेकिन यहाँ पे इनके अलावा आपको यहाँ पे जो है कोई भी तरीके का वाटर प्रूफिंग इसमें नहीं दिया गया है, कोई भी तरीके का I P x की रेटिंग यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलती है, तो ये चीज़ मुझे थोड़ी सी ख़राब लगी है। अगर बात करूं मैं इसकी बैटरी लाइफ और चार्जिंग की, तो यहाँ पे बैटरी लाइफ जो है वो काफ़ी तगड़ा देखने को मिलेगा आपको, क्योंकि यहाँ पे बहुत ही बड़ा है, ये देख सकते हैं यार कितना ज़्यादा बड़ा है, तो इसके कारण से इसकी बैटरी लाइफ भी अच्छी देखने को मिलेगी आपको। इसका जो ये स्पीकर है इसमें आपको 19 घंटे का प्लेबैक टाइम देखने को मिल जाएगा। अब बैटरी कैपेसिटी कितना है वो मुझे नहीं पता, क्योंकि कहीं पे भी मेंशन नहीं किया है zebronics ने बैटरी कैपेसिटी कितना दिया गया है। लेकिन ये जो स्पीकर है ये आपको 19 घंटे का प्लेबैक टाइम दे सकता है, और ये जो ईयरबड्स है ये आपको यहाँ पे 30 घंटे का प्लेबैक टाइम दे सकता है चार्जिंग केस के साथ। तो डेफिनेटली इसकी जो बैटरी है, बैटरी लाइफ है ओवरऑल बहुत ही तगड़ी है। लेकिन वहीं पे बात करूँ चार्जिंग की, तो चार्जिंग में यहाँ पे बहुत ही स्लो चार्ज होता है ये, इसमें आपको कोई भी फास्ट चार्जिंग नहीं मिलता है। इसको मुझे 60% तक चार्ज करने में एक घंटे का टाइम लग गया। इसका मतलब यह है कि इसको फुल चार्ज करने में आपको दो घंटे का मिनिमम टाइम लग सकता है। बात करूँ अगर मैं माइक्रोफोन की, तो यहाँ पे इसके जो ईयरबड्स दिए गए हैं इसके माइक्रोफोन की टेस्टिंग कर लेते हैं।
तो अभी भी जो आवाज़ सुन रहे हो यहाँ पे रिकॉर्ड हो रहा है zebronics के zeb sound bomb X1 के माइक्रोफोन से। यहाँ पे जो है मैंने ईयरबड्स को कान में पहना हुआ है, आप यहाँ पे सुन सकते हैं कि इसका माइक्रोफोन का क्वालिटी आपको कैसा मिल रहा है। मैं जो है एग्जैक्टली फैन के नीचे, एकदम सीधा फैन के नीचे बैठा हूँ ताकि आपको पता चले कि यार यहाँ पे फैन का आवाज़ इसमें आता है या नहीं, मेरा आवाज़ कैसे आ रहा है, सब कुछ आप यहाँ पे सुन करके देख सकते हैं कि इसका माइक्रोफोन कैसा है।
तो ओवरऑल ये जो गैजेट है वो मुझे काफ़ी ज़्यादा बढ़िया लगा है। यहाँ पे ईयरबड्स भी दिए गए हैं, स्पीकर भी दिए गए हैं, काफ़ी सही चीज़ मुझे लगी है। डेफिनेटली यहाँ पे जो है अगर आपका बजट तेरह सौ चौदह सौ रुपये का है तो आप इसके तरफ जा सकते हैं, लेकिन अगर आपको स्पीकर और ईयरबड साथ में चाहिए तभी आप इसके तरफ जाना, वरना इसमें साउंड क्वालिटी यार उतनी अच्छी नहीं मिलती है। इस प्राइस रेंज में आपको ऐसे अच्छे अच्छे ईयरबड्स देखने को मिलेंगे जिनमें आपको इससे ज़्यादा अच्छी साउंड क्वालिटी मिल जाएगी। और zebronics ब्रांड तो आपको पता ही है, ये लोग माउस, कीबोर्ड, माउस पैड्स और पीसी कंपोनेंट्स काफ़ी ज़्यादा ये बनाते हैं। पता नहीं अब यहाँ पे स्पीकर्स वगैरह में भी आ चुके हैं, ईयरबड्स में भी आ चुके हैं, तो काफ़ी अच्छी बात है, काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है। लेकिन आ, कुछ लोगों के लिए ये प्रोडक्ट नहीं है जिनको यहाँ पे ज़्यादा अच्छी क्वालिटी चाहिए इस प्राइस के अंदर।
बाकी यार इतना था इस वीडियो में, आपका इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम और आपका दिन शुभ रहे।